Hello students and welcome back to your own channel Singh creations education. आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं NCERT based notes of the chapter organism and environment. NCERT में इस चैप्टर का नेम organism and population भी दिया हो सकता है, तो ये सेम ही चैप्टर है जिसके notes आज मैं आपको प्रोवाइड करने वाली हूँ। अगर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो और आप लोग बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो ये बेस्ट notes हैं आपके बोर्ड एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन के लिए, because इस चैप्टर के जितने भी पर्टिकुलर टॉपिक्स हैं एनसीईआरटी के अंदर वो सारे मैंने यहाँ पर कवर किए हैं और इससे पहले के जितने भी चैप्टर्स हैं सभी के notes मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर चुकी हूँ। अगर आप लोग अभी सिर्फ अपनी ट्वेंटी परसेंट प्रिपरेशन पे हो, उस प्रिपरेशन को आप नाइन्टी से नाइन्टी फाइव परसेंट तक आप बना सकते हो इन notes के ज़रिए। लास्ट मोमेंट जो होता है ना, लास्ट के तीन से चार दिन जो होते हैं एग्जाम के, या फिर एक दिन जब बचा, बचा हुआ होता है एग्जाम में, तब आप पूरी की पूरी एनसीईआरटी नहीं उठाते हो। उस टाइम पे आप ढूंढते हो शॉर्ट notes जो आपने बनाए हैं, और वैसे ही शॉर्ट notes आपको ये मिलने वाले हैं जिससे कि आपकी लास्ट मिनट रिविजन जो है वो हो जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इससे पहले के सभी चैप्टर्स की जो मैंने वीडियो अपलोड की है विद द notes, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर देख सकते हो। अगर आपको और भी किसी तरीके की हेल्प चाहिए आपके बोर्ड एग्जाम में तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बता सकते हो। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अभी कर लो, because in future आपके लिए, आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए हर तरीके से जितनी हेल्प मुझसे हो सकती है वो सारी हेल्प मैं करने की कोशिश करूंगी और आपके बोर्ड एग्जाम के लिए आपको सारा मटीरियल यहाँ पर मिल जाएगा। तो आप लोग यहाँ पर हमें सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब आप लोग जानते हैं लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग ये स्टार्टिंग का जो पार्ट है वो जो है सिलेबस में से कट कर दिया गया था, तो आप लोग आ, देख सकते हैं। लेकिन एक जगह पर सीबीएसई ने ये भी कहा था कि भाई जो एग्ज़ाम आएगा वो कंप्लीट उससे आ सकता है, ठीक है, कंप्लीट सिलेबस से आ सकता है, ऐसा नहीं है कि कोई पार्ट हम कट कर रहे हैं। तो दोनों ही चीज़ें यहाँ पर जो है वो चल रही थी कि आखिर कहाँ से आएगा और कहाँ से नहीं आएगा पेपर। तो आप लोगों के लिए मैंने यहाँ पर दोनों ही पर्टिकुलर चीज़ों का जो notes हैं वो यहाँ पर आपके लिए बना दिए हैं, आप देख सकते हो। यहाँ पर पर्टिकुलर एबायोटिक फैक्टर्स के भी notes हैं, कौन से कौन से फैक्टर किसी भी जगह की population को, organism को अफेक्ट करते हैं, temperature, water, soil, and then यहाँ पर आ जाएगा लाइट, और फिर आएगा एबायोटिक फैक्टर, ठीक है, कैसे रेगुलेट कर सकते हैं, कैसे कंफर्म कर सकते हैं कोई भी एनिमल है, कोई भी प्लांट है जो कि किस, जिनका कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर नहीं है, उनकी बॉडी का टेम्परेचर चेंज होता जाता है, उन्हें हम कहते हैं कॉन्फॉर्मर्स। उसके बाद जो माइग्रेट कर गए एक जगह से दूसरी जगह जा चुके हैं, जो सस्पेंड कर गए हैं, मेटाबॉलिकली एक्टिव हैं इस स्ट्रेसफुल पीरियड में, उन्हें हम क्या कहेंगे, सस्पेंडेड organism कहेंगे, हाइबरनेशन में चले जाते हैं जो, ठीक है। उसके बाद अडेप्टेशन भी आपके सिलेबस में नहीं दिखाया गया है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, अदरवाइज मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी पीडीएफ की लिंक जो है वो प्रोवाइड कर दूंगी। ये पर्टिकुलर अडेप्टेशन है कि डेजर्ट में प्लांट कैसे अडेप्ट करते हैं, कैसे एनिमल्स कोल्डर रीजन में इतनी ठंड में कैसे रह पाते हैं। जो लोग हायर एल्टीट्यूड पे रहते हैं उनका आरबीसी प्रोडक्शन और उनका ब्रीदिंग रेट काफ़ी हाई होता है, जिसकी वजह से वो हायर एल्टीट्यूड पे क्या कर जाते हैं, सर्वाइव कर जाते हैं। ये क्या है, ये एक तरीके की अडेप्टेशन है। कुछ डेजर्ट एनिमल भी रह पाते हैं उस इतनी गर्मी में, इतनी हीट में वहाँ सर्वाइव कर पाते हैं बिकॉज ऑफ दिस एडेप्टेशन, ठीक है। उसके बाद व्हाट इज population. Population क्या होता है, यहाँ से आपके सिलेबस में दिया गया है। population कुछ सिमिलर इंडिविजुअल का पूरा एक ग्रुप होता है जो कि एक ऐसे ज्योग्राफिकल एरिया में रह रही है जहाँ के सिमिलर रिसोर्सेज वो यूज कर रही है और it is capable of interbreeding. Population के जो कुछ एट्रीब्यूट्स होते हैं, जिसका मतलब है कि कुछ इंडिविजुअल जो है वो यहाँ पर नहीं रहेंगे। बर्थ रेट पर कैपिटा, ठीक है, डेथ रेट पर कैपिटा, ठीक है, कितनी डेथ हुई है और कितनी बर्थ, कितने बर्थ हुए हैं। सेक्स रेशियो क्या होता है, सेक्स रेशियो का मतलब है कितने मेल हैं उस population में with respective to the female. Clear. Age distribution हम कैसे करते हैं, एज डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब है अलग अलग यहाँ पर आपके पिरामिड्स बन रहे हैं। कैसे बन रहे हैं, एक ऐसी population जिसमें अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट एज के लोग होने ज़रूरी हैं। एज डिस्ट्रीब्यूशन जो होती है वो कैसे होती है, by given giving the age pyramid, ठीक है। पिरामिड दिए जाते हैं, the structure of the age pyramid determine कि ग्रोथ स्टेटस में है या फिर ग्रोइंग में है, स्टेबल में है या डिक्लाइन में है। जैसे कि ये समझ लो यहाँ पर ये पिरामिड है, ये पिरामिड क्या कह रहा है कि यहाँ पर जो प्री रिप्रोडक्टिव यानी कि रिप्रोडक्टिव स्टेज से पहले वाले यानी कि बच्चे जो हैं वो ज़्यादा हैं, रिप्रोडक्शन वाले कम हैं और पोस्ट रिप्रोडक्टिव बहुत ही कम है। तो ये एक एक्सपेंडिंग नेचर वाला पिरामिड है जहां पर प्रोग्रेस होने के चांसेस ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पर यूथ ज़्यादा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या हो रहा है कि रिप्रोडक्टिव और प्री रिप्रोडक्टिव कहीं ना कहीं इक्वल है, तो ये स्टेबल हो गया। उसके बाद क्या कह रहे हैं, डिक्लाइनिंग। डिक्लाइनिंग का मतलब प्री रिप्रोडक्टिव तो कम है लेकिन जो रिप्रोडक्टिव स्टेज में है वो ज़्यादा है, फिर पोस्ट रिप्रोडक्टिव कम है, तो इसके अंदर कहीं ना कहीं आ, मामला जो है गड़बड़ है, डिक्लाइनिंग स्टेज में है। उसके बाद population साइज को हम रेफर करते हैं population डेंसिटी एन से, जो जो क्या बताती है हमें कि कितने लोग हैं, how many number of individual are inhabiting in a particular niche, ठीक है। अगर population ज़्यादा है तो रिलेटिवली डेंसिटी जो है मेजर करेंगे हम instead of absolute density, clear है ये। उसके बाद अगर population ग्रोथ की बात करूं, बर्थ को कहते हैं नेटलिटी, नंबर ऑफ बर्थ्स। किसी भी अगर आपको दे दिया गया कि 2000 से लेकर 2022 तक का देखो नेटलिटी रेट, इसका मतलब आप वहां का बर्थ रेट देखोगे, ठीक है। मॉर्टेलिटी यानी कि डेथ रेट, इमिग्रेशन यानी कि आय, यानी कि कितने इंडिविजुअल जो हैं सेम स्पीशीज के जो आए हैं उस पर्टिकुलर हैबिटेट में किसी दूसरी जगह से।
एमिग्रेशन, ई फॉर एमिग्रेशन वाला एमिग्रेशन, यहाँ पर कितने जो पर्टिकुलर सेम स्पीशीज के, अ, जो इंडिविजुअल्स हैं कितने यहाँ से माइग्रेट कर गए, कितने चले गए। तो ये चार चीज़ें याद करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इन चार को मिलाकर बनता है आपका एक पर्टिकुलर इक्वेशन। इसका मतलब एन फॉर आपको population का बता दिया था मैंने, ठीक है, और ये टी फॉर टाइम आ जाएगा, तो एन टी प्लस वन हो गया। इसका अगर इक्वेशन निकालेंगे तो डेंसिटी निकलेगी टी प्लस वन में, तो एन बाई टी हो गया, प्लस यहाँ पर बी बर्थ रेट और कितने आए हैं, डेथ रेट और कितने गए हैं। सिमिलर सिमिलर को आपने साथ में रख दिया, दोनों का सब्सट्रैक्शन कर देंगे तो आपके पास जो है नेट रेट आ जाएगा। एक्सपोनेंशियल ग्रोथ निकालने के भी यहाँ पर कुछ फॉर्मूलाज हैं और एक्सपोनेंशियल ग्रोथ पर क्वेश्चन भी बनता है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन, और ये डिराइव करने के लिए आता है, ठीक है, ये वाली चीज़ डिराइव करने के लिए आती है, तो प्लीज़ इसका याद रखिएगा। और अगर आप लोगों ने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो स्क्रीनशॉट ले लो या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से आ जाकर आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। लॉजिस्टिक ग्रोथ का मतलब क्या होता है, जब रिसोर्सेज जो हैं वो लिमिटेड हैं, रिसोर्सेज कम हैं और उसकी वजह से जो लोग वहाँ पर रह रहे हैं ना उनके बीच में कंपटीशन होने लगा है उस रिसोर्स के लिए, और फिर वही सर्वाइव करेगा जो फिट है यहाँ पर, जो उन रिसोर्सेज को ज़्यादा जल्दी ले पाएगा। तो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट वाली कहानी है यहाँ पर, ठीक है, क्लियर है ये चीज़। तो आप लोग ये चीज़ अच्छे से पढ़ लेना, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। लेकिन यहाँ पर ग्रोथ से क्वेश्चन कैसे आता है कि ग्रोथ मॉडल्स के बारे में बताओ, तो आप बताओगे एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ के बारे में, दूसरा आप बताओगे यहाँ पर लॉजिस्टिक ग्रोथ के बारे में। क्लियर है ये चीज़। उसके बाद अगर मैं बात करूं, सबकी इक्वेशन आपको लिखनी है और अगर आपसे ग्राफ याद हो रहा है तो आप ग्राफ भी बना सकते हो, दोनों का ही ग्राफ बना हुआ है यहाँ पर। लाइफ हिस्ट्री वेरिएशन, ठीक है, कि भाई कोई भी पर्टिकुलर जो भी organism उस population में आया है वो कहाँ से आया है, population जो है इंक्रीज होती जाती है as their reproductive fitness in order to survive better, evolution आती रहती है, इवॉल्व होते रहते हैं, इसको डार्विनियन फिटनेस कहते हैं। कुछ ऐसे ट्रेंड्स भी हैं जिसमें क्या हो रहा है, कुछ organism ब्रीड करते हैं सिर्फ एक ही बार, जैसे कि बैम्बू, ठीक है, कुछ organism ज़्यादा बार ब्रीड करते हैं, बर्ड्स और मैमल। कुछ organism जो होते हैं स्मॉल साइज के ऑफस्प्रिंग बनाते हैं, जैसे कि ऑयस्टर। कुछ बड़े स्मॉल साइज के और स्मॉल नंबर में और लार्ज साइज के ऑफस्प्रिंग बनाएंगे, उसे बर्ड और मैमल के अंदर रखेंगे। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। अब आते हैं population इंटरेक्शन में कि population इंटरेक्शन जब होती है तब क्या होता है, अलग-अलग population का इंटरेक्शन जब होगा तो एक नेचुरल हैबिटेट में काफ़ी सारे organism रहते हैं एक साथ और वो organism आपस में कम्युनिकेट करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, जैसे कि प्लांट डिपेंड करते हैं इंसेक्ट पर फॉर देयर पॉलिनेशन, इसी को कहते हैं population इंटरेक्शन, ठीक है। अब क्या हुआ, इंटर स्पेसिफिक इंटरेक्शन कैसे, प्रीडेशन। प्रीडेशन का मतलब है यहाँ पर एक तो प्रे होगा जिसको खाया जाएगा, एक होगा प्रीडेटर जो खाएगा, एक शिकार है एक शिकारी है, ठीक है। तो प्रीडेटर ने प्रे को खाया, उसमें क्या हुआ, प्रीडेटर को तो बेनिफिट हुआ, बेनिफिट है उसके लिए, लेकिन प्रे के लिए हार्म हुआ, उसे हम कहते हैं प्रिडेशन। ठीक है, competition, it occurs only in closely related species. समझ लो एक ह्यूमन है, दूसरा ह्यूमन है, उसको ये खाना चाहिए, यहाँ पर खाना रखा हुआ है, उसको ये चाहिए, तो इन दोनों को ही ये खाना चाहिए, ये दोनों ही वेजिटेरियन है, यहाँ पर खाना रखा हुआ है, दोनों को यही सेम खाना चाहिए, इसी से सर्वाइव कर पाएंगे। तो क्या इन दोनों के बीच में एक कॉम्पिटिशन नहीं हो जाएगा? ठीक है, तो सेम टाइप की हैबिटेट वालों में सेम टाइप के फूड रिसोर्स के लिए क्या हो जाता है, कॉम्पिटिशन हो जाता है। उसके बाद आप लोगों ने I guess इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, नहीं लिया है तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। उसके बाद अगर मैं बात करूँ पैरासिटिज्म की, इसके अंदर इंटरेक्शन कैसे होती है, एक पार्टनर को बेनिफिट होता है, ठीक है, because it resides outside और inside the body of the host, और वो फ्री हो जाता है जब उसका काम हो जाएगा, जबकि जिसके अंदर वो रह रहा है वो हमारा होस्ट कहलाता है। और होस्ट को क्या हो जाती है, डेफिशिएंसी हो जाती है, होस्ट के ऊपर वो पैरासाइट रह रहा था तो होस्ट जो जनरली है उसके ऊपर अफेक्ट पड़ता है, it is known as parasitism. Clear? तो ये यहाँ पर पैरासाइट्स के बारे में है। फिर आई कमेंसलिज्म की बारी। कमेंसलिज्म में क्या होता है, इन दिस इंटरेक्शन एक पार्टनर को तो बेनिफिट होता है और दूसरे वाले को ना ही बेनिफिट होता है ना ही हार्म होता है, ना ही उसका भला हुआ ना ही उसका बुरा हुआ। तो ये कॉमन चीज़ है, कमेंसलिज्म ये होती है। What is mutualism? Mutualism या सिम्बायोसिस क्या होता है, इस इंटरेक्शन में म्यूचुअल है, ठीक है, म्यूचुअल है, म्यूचुअल में क्या होता है, दोनों को ही फायदा होता है, तो both the partners are benefited. Like lichen आपने पढ़ा होगा जिसमें इंटरेक्शन होती है एल्गे और फंजाई की, जहां पर दोनों को ही बेनिफिट मिलता है। एंड फंजाई क्या करता है, सपोर्ट देता है एल्गे को, जबकि एल्गे खाना बनाकर फूड बनाकर देता है फंजाई को, ठीक है। तो इस तरीके से ये वाली चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप देखो population इंटरेक्शन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, population इंटरेक्शन जिसमें से दो दो नंबर के जो क्वेश्चन होते हैं वो निकल करके आते हैं, तो आप लोग इसको कभी नहीं छोड़ोगे, ठीक है। इसको आप कंप्लीटली प्रिपेयर करोगे, हो सके तो इस चीज़ को कहीं लिख भी लेना, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। और कोई भी अगर आपकी डाउट हो, किसी भी तरीके का आपको डाउट है, आपको लगता है ये चैप्टर नहीं हो पा रहा है, तो ऑलमोस्ट सारे चैप्टर मेरे चैनल पे अपलोडेड हैं, आप उनको जाकर देख सकते हो। अगर आपको notes चाहिए तो ये जो सीरीज चल रही है जिसके अंदर मैं आपको notes प्रोवाइड कर रही हूँ, आप इसके अंदर भी इसकी प्लेलिस्ट पे जाकर के इन notes को देख सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। तो इसकी प्लेलिस्ट की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहाँ से आप सारी वीडियोस देख के उनके notes जो है वो डाउनलोड कर सकते हो। So guys with that's it, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a good day, bye bye.